हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक पेडेस्टल फ़ैन का स्टेटर है, इसे रिवाइंडिंग करके बताने वाला हूँ। इसका पूरा डेटा आपको बताने वाला हूँ। देखो दोस्तों, ये हमारा वी गार्ड का एक स्टेटर है पेडेस्टल फ़ैन का। इसकी जो जाडाई है, यहाँ से यहाँ तक की जो जाडाई है वो पच्चीस एम एम की जाडाई है। और यहाँ जो इसकी इनर डाई है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का जो एरिया है वो उनतालीस एम एम का है। और जो ये हमारा बाहर का एरिया है, यानी कि आउटर डाई है, यहाँ से यहाँ तक का जो एरिया है वो हमारा पंचासी एम एम है। देखो दोस्तों, इसे हमें टोटल टू पोल में रिवाइडिंग करेंगे। दो रनिंग का कोयल आएगा और दो स्टार्टिंग का कोयल आएगा। और इसमें हमें चौंतीस नंबर का कॉपर का वायर और पैंतीस नंबर का वायर, इस तरह से आपको दोनों वायर को यूज़ में लेना है। देखो ये हमारा पैंतीस नंबर का कोयल है, हमने कोयल भी कंप्लीट करके रखा है। देखो ये हमारा चौंतीस नंबर का कॉपर का वायर है। देखो ये हमारी दो कोयल कंप्लीट है। रनिंग में हमें दो कोयल डालनी है। एक कोयल में हमने तीन सौ सत्तर टन दिया है और कोयल की जो लंबाई रखी है वो अड़तालीस सेंटीमीटर की कोयल की लंबाई रखी है। इसे हम देखो थ्री स्पीड में वाइंडिंग करेंगे। देखो ये हमारी स्पीडें निकाली है। देखो ये हमारा पैंतीस नंबर का वायर है और इसको भी हमें अड़तालीस सेंटीमीटर की कोयल रखना है और एक कोयल में तीन सौ सत्तर टन देना है। लेकिन एक कोयल में हमें पहले क्या करना है, एक सौ पंचासी टन होने पर एक लूप निकालना है, फिर एक सौ सत्तर होने पर तीन सौ सत्तर टन होने पर एक लूप निकालना है। इस तरह से आपको एक कोयल बनानी है और दूसरी कोयल में तीन सौ सत्तर टन की एक कोयल बनाना है। इस तरह से आपको कोयल बनाना है। और जो इस स्टेटर में कोयल की पीस रहेगी ये वो एक से छः की पीस में एक बार और वही कोयल को घुमाकर आपको दूसरी बार एक से आठ की पीस में डालना है। इस तरह से आपको रनिंग की कोयल और स्टार्टिंग की कोयल आमने सामने डालना है, दो रनिंग की और दो स्टार्टिंग की। और आपको पूरा वीडियो देखना है कि किस तरह से इस कोयल को इसमें डालना है। तो दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां जाकर आप देख सकते हैं पूरा वीडियो के किस तरह से कोयल को इस स्टेटर में बिठाना है। तो दोस्तों अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।